तो टेक्नो का आज भारत में नया स्मार्टफोन लाँच हुआ, फांटम 9. यह है वो स्मार्टफोन, ट्रिपल कामरा सेटप है इसमें और साथी इन डिस्प्ले फिंगर पिन, सेंसर और पावर पक्ट फीचर्स. बताते हैं आपको इसी फोन के बारे में, आप देख रहें टे 9 पे आप ध्यान दीजेगा, जितने भी इस फोन के फीचर्स हैं, इस तरही की पाकेजिंग भी गई है, we just need to turn the box a little bit, ताकि फोन बाहर आजाए, and here it is, तो यह है टेक्नो का फांटम 9 स्मार्टफोन जो की आज ही भारत में लॉंच हुआ है और एक्स्क्लूसिवली आपको हम दिखा रहे हैं इसकी अन्बोक्सिंग, तो देखिए, फिर्स लुग, और अन्बोक्स करते हैं फोन को, तो यह लुका दा, नाइस लुकिंग फांटम 9 स्मार्टफोन, तो कुछ इसदर एका दिखता है, इसको अन्वाप करते हैं, यह रहा टेक्नो का फांटम 9 और फोन के बारे में आपको और कुछ बताने से पहले, बॉक्स में देख लेते हैं क्या-क्या कॉंटेंट दिये हैं, कुछ इस तरह का दिखता है, फोन उसको अन्राप किया हमने, और फोन में अब देख पारे हैं क्या-क्या डिजाइन दिया गया है, तो आप देख प्रक्से हैं, यहां पर, डॉट नॉट नॉट डिजाइन है, and moving on to the left side, you can see there's a SIM tray, SIM tray में आपको दिखा रहे हैं स्लोट, this is the triple slot, dual SIM के लिए और एक अलग से slot दिया गया है, microSD card के लिए, which simply means that its memory expandable है, और देखें आपको दिखा यहां पर, नीचे की तरफ दिया गया है, speaker, micro USB port, micro fan, or 3.5 mm headphone jack, right side में दिया गया है, power buttons, और volume rocker, back side you can see is the magic, काफी अच्छा gradient design है, आप देख सकते हैं, it's a 3D back cover and aurora styling इसमें दिया गया है, so, जो gradient है, that moves from one color to another and makes it look very, very beautiful, techno का यहां पर आप लोगो देख सकते हैं, phantom यहां देखा गया है, phantom is specifically for the cameras, because they actually work like phantom, they are powerful and they give you good pictures, so, आप देख पा रहे है, triple camera setup है पीछे, और साथ ही, quad rear flash दी गई है, so, यह design, फ्रांच में आप देख सकते हैं, जो dot notch है, उसी में camera दिया गया है, बाकी बात हैं आपको बताएं, screen आप देख सकते हैं, 6.4 inches है, full HD plus AMOLED screen है, resolution 1080 is to 2340p है, वहीं काफी हलका phone है, 164 grams है, और काफी sleek phone भी है, triple camera की बात करें, तो दिखाएं आपको पीछे की तरफ, triple camera दिया गया है, 16 megapixel, plus 8 megapixel, plus 2 megapixel configuration है, AI triple camera है, with quad rear flash, और night and golden भी है, इसमें 2.0, dual LED refresh, front camera है, 32 megapixel AI, 32 megapixel, which simply means कि ये एक selfie-centric smartphone भी है, moving on to other things, आपको बतादें कि इसकी battery है, 3500 mAh की, और जो storage है, इसकी वो है, 6 GB RAM और 128 GB internal storage, और इसको आप expand कर सकते हैं, 256 GB तक, आपको triple slot हमने दिखाया, dual SIM 4G LTE smartphone है, यह, Helio P35, 2.3 GHz, optical processor है, इसमें, और साथ ही आपको बता दें कि, HiOS 5.0 और Android Pie पे चलता है, अब देख पा रहे हैं यहां पर, एक छोटा सा shortcut भी दिए गए है, a small window where you can slide it, and here you can add whichever app you want to add, कीमत Phantom 9 की है, 14,999 रुपे, जी हां, 15,000 रुपे में टेक्नो का Phantom 9 भारत में लाउंच हो गया है, और कुछ इस तरही का दिखता है, स्मार्टफोन आपको features बताए हमने, साथ ही इसकी pricing भी बताए, और review देखना चाहते हैं, तो comment section में लिखें, और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें, So Phantom 9 भारत में जो लाउंच हुआ, exclusively आपको दिखाए हमने first look, टेक पैक पा है,